हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे youtube चैनल में। आज मैं आपके लिए ये cardigan design लेकर आई हूँ और ये कार्डिगन मैंने कैसे बनाया है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। ये कार्डिगन बनाने के लिए मैंने नाइन्टी फंदे अगले पल्ले में रखे हैं और नाइन्टी फंदे पिछले पल्ले में रखे हैं। ये कार्डिगन मैंने आगे और पीछे दोनों तरफ से सेम बनाया है, आगे से भी ऐसा बनाया है और पीछे से भी ऐसा बनाया है। अगर आप ये कार्डिगन बनाना सीखना चाहते हो तो मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना। और इसकी स्लीव्स मैंने ऐसी बनाई है, सेंटर में मैंने ये डिज़ाइन बनाया है और साइडों में सिंपल दो उल्टे दो फंदे ऐसे करके बनाया है। और मैंने ये बॉर्डर सिंपल बॉर्डर बनाया है, दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे ऐसे करके मैंने ये बो-, इसका बॉर्डर बनाया है। और बॉर्डर मैंने पौने तीन इंच का बॉर्डर बनाया है। देखिए पौने तीन इंच का बॉर्डर तैयार किया है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा बना सकते हो। और फिर मैंने इसका पौने दो इंच बॉर्डर बनाने के बाद मैंने ये डिज़ाइन शुरू किया है। मैंने इसके जो बीच में ये अलग डिज़ाइन रखा है और साइडों में जो बॉर्डर वाला डिज़ाइन था, जो बॉर्डर वाला डिज़ाइन था वो ही मैंने इसके साइडों में रखा है। आप अपने हिसाब से पूरे में ये डिज़ाइन भी डाल सकते हैं, पर मैंने इसके साइडों में बॉर्डर वाला डिज़ाइन डाला है और सेंटर में दूसरा डिज़ाइन डाला है। और ये डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने दो के मल्टीपल के हिसाब से फंदे रखे हैं, दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे ऐसे बनाकर भी ये डिज़ाइन बनाया है। और ये डिज़ाइन अगर बनाना सीख, सीखना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आपको ये डिज़ाइन कैसे बनता है इसके बारे में भी आपको एक वीडियो बनाकर डालूँगी। और ये मैंने इसकी ये डिज़ाइन बनाने के बाद मैंने चौदह इंच की लेंथ कंप्लीट करने के बाद मोढे की घटाई की है। चौदह इंच लेंथ कंप्लीट होने के बाद चार तीन दो एक ऐसे मोढे की घटाई की है। पहले चार फंदे घटाए हैं, फिर दो घटाए हैं, फिर न चार फंदे घटाए हैं, फिर तीन घटाए हैं, फिर दो घटाए हैं, फिर एक ऐसे फंदे घटाए हैं। और इस साइड से ही मैंने पहले चार फंदे घटाए हैं, फिर तीन फंदे घटाए हैं, फिर दो फंदे घटाए हैं और फिर एक फंदा घटाया है। आप अपने हिसाब से जो अगर मोटे पतले हो तो उसके हिसाब से आप ज़्यादा कम घटाई कर सकते हो। और इसकी स्लीव्स में मैंने पचास पचास फंदे रखे हैं। ये देखने में हमें कम लग रहा है क्योंकि डिज़ाइन इस तरह का है, देखने में तो कम लगता है पर पहनने के बाद ये खुल जाता है। तो आप ऐसी टेंशन मत करें कि ये देखने में कम लग रहा है तो शायद टाइट है या, पर ये पहनने के बाद अपनी शेप ले लेता है। ये डिज़ाइन खुलता है पहनने के बाद। तो इसमें मैंने पचास फंदे डाले हैं और इसमें भी मैंने ऐसे ही जैसे ये डिज़ाइन बनाया है ऐसे ही बाजू में डिज़ाइन बनाया है। सेंटर में ये डिज़ाइन बनाकर और साइड में सिंपल दो उल्टे दो सीधे ऐसे बनाए हैं। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने स्लीव्स की भी पौने तीन इंच की लेंथ बनाने के बाद ये ऊपर से ये डिज़ाइन स्टार्ट किया है। आप अपने हिसाब से आप सिंपल, अगर सिंपल बॉर्डर जैसी पूरी बाजू बनाना चाहते हो तो आप सिंपल बाजू भी बना सकते हो। तो मैंने इसमें हर छः सिलाई के बाद फंदे बढ़ाए हैं। छः छः सिलाई बनाने के बाद फंदे बढ़ाती हुए मैंने ये रो कंप्लीट की है। इतनी जब हाफ छः जब हाफ कम हाफ बाजू कंप्लीट हो गई, उससे बाद में हर तीसरी सिलाई पर फंदे बढ़ाकर ये बाजू की लेंथ कंप्लीट की है। और बाजू की लेंथ मैंने अठारह इंच लेंथ बनाने के बाद बाजू की कटिंग की है। अठारह इंच लेंथ बनाने के बाद बाजू की कटिंग की है। आप अपनी लेंथ के हिसाब से, हाइट के हिसाब से बाजू की लेंथ और कार्डिगन की लेंथ छोटी बड़ी कर सकते हैं। मोटे कटिंग करने के बाद साढ़े चार इंच, साढ़े चार इंच लेंथ ऊपर को बनाकर, साढ़े चार इंच, साढ़े चार इंच ऊपर को लेंथ बनाकर मैंने गले की कटिंग की है। गले की कटिंग चौबीस फंदे बीच के चौबीस फंदे छोड़कर साइड में दो दो एक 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 ऐसे गले की कटिंग की है। दो दो एक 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 ऐसे गले की कटिंग की है। और ऐसे कटिंग करने से के बाद ये शेप ऐसी आएगी। और जब ये शो ये लेंथ कंप्लीट हो जाए उससे बाद में दोनों आगे और पीछे शोल्डर को को अटैच करने के बाद इस साइड दोनों साइड से फंदे उठाए हैं, आगे से और पीछे से फंदे उठाकर ये गला कंप्लीट किया है। गले की कटिंग करने के बाद मैंने इसके नाइन्टी फंदे आगे से उठाए हैं और नाइन्टी फंदे नहीं एट्टी फंदे पीछे से उठाकर ये कंप्लीट किया है। और पीछे के भी पीछे के भी इस तरह से नाइन्टी फंदे एट्टी फंदे उठाए हैं। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। Thank you.